पालक पनीर तो बहुत बार खाई होगी आप लोगों ने और सबको अच्छी भी लगती होगी ना, मुझे भी बहुत अच्छी लगती है, हेल्दी भी होती है। तो भाई किस्सा कुछ ऐसा है कि मैंने एक दिन अभी बीच में ककोरे की सब्ज़ी बनाई थी, बट फिर जब सब्ज़ी रेडी हो गई तब घर पे डिमांड आई पालक पनीर खाने की, तो मैंने उसका फ्यूज़न क्या बनाया वो आप समझ ही गए होंगे। तो आज चलिए बनाते हैं मिलकर पालक पनीर की रोटियाँ। जी हाँ, बिल्कुल हेल्दी, बिल्कुल सेम टेस्ट के साथ और हेल्दी वर्जन। हाँ, उबली हुई पालक, अदरक ले ली है, आप चाहें तो यहाँ पे हरी मिर्च भी ऐड कर सकते हैं, बट बच्ची खाएगी इसलिए मैंने हरी मिर्च ऐड नहीं करी। और पनीर, पनीर की कंजूसी मत करिएगा, अच्छे से दिल खोल के पालक और पनीर को यहाँ पे ऐड करना है। जितनी क्वांटिटी आप सब्जी में डालने वाले हो ना, बस उतनी क्वांटिटी आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। एक दो चम्मच पानी मिला दीजिए और बढ़िया सा इसका बिल्कुल एक फाइन स्मूथ यहाँ पे बैटर बना के रेडी कर लीजिए। अब आगे का किस्सा क्या करना है वो मैं आपको बताती हूँ। क्या करना है, इसको ट्रांसफ़र कर लेंगे जैसे ही हमारी प्यूरी रेडी हो जाएगी। तो देखिए बिल्कुल थिक रेडी हुई है क्योंकि हमने पानी ना के बराबर मिलाया था, यानी कि एक दो चम्मच। जब ये प्यूरी पूरी ले लेंगे, आपको अगर थोड़ा आटा लगाना हो तो इस प्यूरी को आप एक दिन के लिए स्टोर भी कर सकते हैं फ्रिज में, यानी कि सुबह से शाम अगर आपको करना हो तो भी आप रख सकते हैं, या रात में बना रहे हो तो थोड़ी प्यूरी रख दीजिए, सुबह भी काम आ जाएगी। मैंने क्या किया है, एक साथ यहाँ आटा लगाया है, तो इसके प्यूरी के ऊपर गेहूं का आटा डाला है और बढ़िया सा इसका एक डो लगा लेना है। इसका डो ना बहुत सॉफ्ट बनता है क्योंकि इसमें पनीर पड़ा हुआ है, और जब हम इसकी रोटियां बनाते हैं ना वो भी बहुत सॉफ्ट बनती हैं, लंबे समय तक बिल्कुल मुलायम रहती हैं। अगर आप छोटे बच्चे हैं आपके घर में ना, तो आप उनको भी ये रोटी दे सकते हैं। इससे आप उनकी डाइट में आयरन प्रोटीन एक साथ ऐड कर देंगे, बहुत हेल्दी बनती है। आप टिफ़िन में दे सकते हैं और बड़ों के लिए भी बना सकते हैं। अगर आप डाइट कर रहे हो तो भी बना सकते हैं। और वेजिटेरियन लोग जो होते हैं ना, मेरे जैसे जो एग भी नहीं खाते, मतलब प्योर वेजिटेरियन, उनको प्रोटीन ढूंढना पड़ता है, तो इस तरीके से बनाइए। हर दिन ज़रूरी नहीं है कि हम बहुत डीप फ्राई तला भुना पनीर बनाएं, इससे बढ़िया इस तरीके से खा लीजिए। अल्टीमेटली खाया तो पालक पनीर ही ना। तो ये आप कब ट्राई कर रहे हो मुझे ज़रूर बताना, और बहुत हेल्दी बनती है। और एक और चीज़, आप देखो इसको नॉर्मल तवे पे भी सेक सकते हो मेरी तरीके से, क्योंकि यहाँ फुलके बना रही हूँ मैं इसलिए। आप चाहो तो इसकी पूड़ियाँ भी बना सकते हो, फिर आटा थोड़ा टाइट डो लगा लेना। पराठे भी बना सकते हो, paratha, लच्छा paratha, रोटी, पूड़ी, सब चीज़ इस एक डो से बन सकती है। ग्रीन कलर बच्चों को अट्रैक्ट करता है, भर भर के इसमें आयरन मिलेगा और उसके साथ साथ प्रोटीन मिलेगा। तो ये हेल्दी रोटियां आप कब बना रहे हो अपने बच्चे अपने फैमिली की डाइट के लिए, तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ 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 सपोर्ट करते रहना।